हरियाणा चुनाव में हुई बम्पर वोटिंग दौरान जनता जनार्दन द्वारा खेले गए पलटीमार गेम ने कई बड़े बड़े नेताओं और मंत्रियों की नींद उड़ाकर रख दी है। 2019 के हरियाणा चुनाव में बीजेपी को इकहत्तर, कांग्रेस को मात्र आठ सीटें देने वाला exit poll इस बार भी पूरी तरह से सुपर डुपर फ्लॉप साबित होगा। नेताओं की आपसी गुटबाजी के भेंट चढ़े हरियाणा चुनाव में इस बार जनता जनार्दन ने राजनीतिक पार्टियों के साथ ही खेला कर दिया है। सट्टा बाजार ताज सर्वे के अनुसार नारायणगढ़ और अंबाला शहर विधानसभा सीट पर कांग्रेस पार्टी जीत रही है। मुलाना अंबाला कैंट विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी कमल खिला रही है। इसके अलावा Haryana के कुरुक्षेत्र जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। एशिया के मशहूर सट्टा बाजार की ताज सर्वे के अनुसार कुरुक्षेत्र जिले की शाहबाद और थानेसर इन दो सीटों पर कांग्रेस पार्टी जीत सकती है। हालांकि थानेसर विधानसभा सीट पर बीजेपी कांग्रेस में कांटे की टक्कर है, लेकिन कांग्रेस पार्टी को यहां पर जो बढ़त मिलती हुई दिखाई पड़ रही है। इसके अलावा पेहोवा और लाडवा इन दो विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कब्जा कर सकती है। लाडवा सीट से सीएम नायब सैनी चुनावी मैदान में उतरे हुए थे। इसके अलावा यमुनानगर जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। फलौदी सट्टा बाजार की ताज सर्वे के अनुसार साडोरा विधानसभा सीट पर बसपा से कड़ी टक्कर के साथ कांग्रेस पार्टी जीत दर्ज करने में कामयाब हो सकती है। तो वहीं जगाधरी और रादौर इन दो विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी जीत दर्ज कर सकती है। जगाधरी सीट पर आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार ने कांग्रेस को नुकसान पहुंचाया, इसका सीधा फायदा भारतीय जनता पार्टी को पहुंच रहा है। इसके अलावा यमुनानगर विधानसभा सीट पर कड़ी टक्कर के साथ इनेलो जीत दर्ज करने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा रोहतक जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। वैसे तो हुड्डा साहब का गढ़ है रोहतक जिला, लेकिन महम विधानसभा सीट पर निर्दलीय प्रत्याशी बलराज कुंडू जीत दर्ज करने में कामयाब हो सकती हैं। बलराज कुंडू की हार जीत मात्र हजार पंद्रह सौ वोटों के साथ होगी, लेकिन मौजूदा स्थिति के अनुसार बलराज कुंडू काफी मजबूत यहां पर दिखाई पड़ रही हैं। गढ़ी सांपला, कलानौर और रोहतक इन तीन विधानसभा सीटों पर कांग्रेस पार्टी एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है आज की ताज सर्वे के अनुसार। इसके अलावा कैथल जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। फलौदी सट्टा बाजार की ताज सर्वे के अनुसार कैथल जिले की एकमात्र कलायत विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी का खाता खुल सकता है। यहां पर आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस को नुकसान पहुंचाया, इसका सीधा फायदा बीजेपी को पहुंच रहा है। गुहला और कैथल इन दो विधानसभा सीटों पर कांग्रेस पार्टी जीत दर्ज करने में कामयाब हो सकती है। तो पुंडरी विधानसभा सीट पर एक बार फिर से निर्दलीय प्रत्याशी सतबीर बाणा एक तरफा जीत दर्ज करते हुए आज की ताज सर्वे में दिखाई दे रही हैं। इसके अलावा पानीपत जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। फलौदी सट्टा बाजार की ताज सर्वे के अनुसार पानीपत जिले की दो सीटें पानीपत ग्रामीण और पानीपत शहर, यहां पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कब्जा करते हुए कमल खिला रही है। तो वहीं इसराना और समालखा इन दो विधानसभा सीटों पर कांग्रेस पार्टी जीत दर्ज करने में कामयाब हो सकती है। समालखा विधानसभा सीट पर शशिकांत कौशिक जो निर्दलीय प्रत्याशी हैं उनके साथ कांग्रेस की कांटे की टक्कर है, लेकिन कांग्रेस यहां पर जीत दर्ज करने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा झज्जर जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। फलौदी सट्टा बाजार की ताज़ा सर्वे के अनुसार झज्जर जिले की बहादुरगढ़ विधानसभा सीट से निर्दलीय प्रत्याशी राजेश जू जीत दर्ज करने में कामयाब हो सकते हैं। बीजेपी से बागी होकर के राजेश जू चुनावी मैदान में उतरे थे और बाद में भारतीय जनता पार्टी ने राजेश जू को एक तरह से समर्थन भी दिया था। इसके अलावा बादली, झज्जर और बेरी इन तीनों विधानसभा सीटों पर कांग्रेस पार्टी जीत सकती है। बादली विधानसभा सीट पर कांटे की टक्कर है, लेकिन झज्जर जिले में भारतीय जनता पार्टी का खाता ही नहीं खुलेगा, सुपड़ा साफ हो चुका है। इसके अलावा मेवात जिले की टोटल तीन विधानसभा सीटें हैं, नूंह, फिरोजपुर, झिरका और पुनाहाना। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार तीनों सीटों पर कांग्रेस पार्टी जीत रही है, लेकिन पुनाहाना विधानसभा सीट पर बीजेपी ने निर्दलीय प्रत्याशी रईसा खान को एक तरह से समर्थन देने का ऐलान किया था। अगर वो खेला बीजेपी का कामयाब हुआ तो यहां से कांग्रेस के उम्मीदवार हार भी सकते हैं, यानी कि कहीं ना कहीं पुनाहाना विधानसभा सीट पर रईसा खान को भी अच्छे खासे वोट मिलने का अनुमान सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। इसके अलावा पलवल जिले की टोटल तीन विधानसभा सीटें हैं। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार पलवल जिले की एकमात्र पलवल शहर विधानसभा सीट पर बीजेपी जीत रही है। हथीन विधानसभा सीट पर कांग्रेस पार्टी और इनेलो में कांटे की टक्कर है, लेकिन यहां पर कांग्रेस पार्टी मजबूत दिखाई पड़ रही है। यहां हार जीत है वो बहुत ही कम वोटों के साथ होगी। इसके अलावा होडल विधानसभा सीट पर कांग्रेस पार्टी एक तरफा कब्जा करती हुई आज की ताजा सर्वे में साफ साफ दिखाई पड़ रही है। इसके अलावा रेवाड़ी जिले की टोटल तीन विधानसभा सीटें हैं। फलौदी सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार रेवाड़ी जिले की बावल और कोसली इन दो विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कब्जा करते हुए कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है, लेकिन रेवाड़ी विधानसभा सीट पर कांग्रेस पार्टी एक तरफा कब्जा करती हुई आज की ताजा सर्वे में दिखाई दे रही है। अन्य का रेवाड़ी में किसी भी तरह का खाता नहीं खुलेगा, पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। रेवाड़ी सीट कांग्रेस को और दो सीटें बीजेपी को जाती हुई दिखाई दे रही है। इसके अलावा फतेहाबाद जिले की टोटल तीन विधानसभा सीटें हैं। फलौदी सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार फतेहाबाद जिले की फतेहाबाद शहर विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है, लेकिन बची हुई दो सीटें टोहाना और रतिया इन दोनों ही विधानसभा सीटों पर कांग्रेस पार्टी एक तरफा कब्जा करती हुई आज की ताजा सर्वे में साफ साफ दिखाई दे रही है। फतेहाबाद की एक सीट बीजेपी को और दो सीटें कांग्रेस को जाती हुई दिखाई दे रही है। अन्य का फतेहाबाद में खाता भी नहीं खुलेगा, सुपड़ा साफ हो चुका है। इसके अलावा सिरसा जिले की टोटल पांच विधानसभा सीटें हैं। फलौदी सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार सिरसा जिले की एकमात्र कालांवाली विधानसभा सीट पर कांटे की टक्कर के साथ कांग्रेस पार्टी जीत दर्ज कर सकती है। डबवाली, ऐलनाबाद और रानिया इन तीन विधानसभा सीटों पर इनेलो गठबंधन को एक तरफा कब्जा करने में कामयाबी हासिल हो सकती है और सिरसा शहर विधानसभा सीट से एचएलपी उम्मीदवार या कह सकते हैं कि बीजेपी समर्थक गोपाल कांडा एक तरफा जीत दर्ज करते हुए साफ साफ दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा गुड़गांव जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। फलौदी सट्टा बाजार की ताज़ा सर्वे के अनुसार गुड़गांव की चारों ही विधानसभा सीटें पटौदी, बादशाहपुर, गुड़गांव शहर और सोना, चारों ही विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। गुड़गांव की किसी भी विधानसभा सीट पर कांग्रेस पार्टी का खाता ही नहीं खुलेगा। गुड़गांव की सभी चारों विधानसभा सीट पर आम आदमी पार्टी ने भी वोट कटवा नीति के तहत कांग्रेस पार्टी को नुकसान पहुंचाया, इसका सीधा फायदा बीजेपी को मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा भिवानी जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। सट्टा बाजार की ताज़ा सर्वे के अनुसार भिवानी जिले की दो सीटें भिवानी शहर और तोशाम, यहां पर भारतीय जनता पार्टी कमल खिला सकती है। तो वहीं लोहारू और बवानी खेड़ा, इन दो सीटों पर कांग्रेस पार्टी जीत दर्ज करने में कामयाब हो सकती है। बवानी खेड़ा विधानसभा सीट पर कांग्रेस पार्टी कांटे की टक्कर के साथ जीत दर्ज कर रही है। यहां अन्य का पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है, इनेलो वगैरह का यहां पर खाता भी नहीं खुलेगा। इसके अलावा महेंद्रगढ़ जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। फलौदी सट्टा बाजार की ताज़ा सर्वे के अनुसार महेंद्रगढ़ जिले की नांगल चौधरी विधानसभा सीट पर कांग्रेस पार्टी का खाता खुल सकता है, लेकिन बची हुई अटेली, महेंद्रगढ़ शहर और नारनौल तीनों ही विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी कब्जा करती हुई दिखाई पड़ रही है। महेंद्रगढ़ शहर विधानसभा सीट पर बीजेपी से बागी हुए निर्दलीय प्रत्याशी एसडीएम संदीप के साथ भारतीय जनता पार्टी की कांटे की टक्कर है, लेकिन बीजेपी यहां पर काफी मजबूत भी है। इसके अलावा जिन जिले की टोटल पांच विधानसभा सीटें हैं, सट्टा बाजार की ताज़ा सर्वे के अनुसार जिन जिले की दो सीटें जुलाना और उचाना कला से कांग्रेस पार्टी जीत रही है। हालांकि उचाना कला विधानसभा सीट पर जो निर्दलीय प्रत्याशी वीरेंद्र सिंह है उनके साथ इनकी कांटे की टक्कर है। इसके अलावा एक सीट नरवाना इनेलो गठबंधन जीत रहा है। जींद शहर की विधानसभा सीट पर बीजेपी जीत रही है और सफीदों विधानसभा सीट से आजाद प्रत्याशी बच्चन सिंह आर्या एक तरफा कब्जा करते हुए आज की ताज़ा सर्वे में साफ साफ दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा चरखी दादरी जिले की टोटल दो विधानसभा सीटें और दोनों ही विधानसभा सीटों पर कांग्रेस पार्टी एक तरफा कब्जा करते हुए दिखाई दे रही है। चरखी दादरी की बदरा यानी बाड़ा विधानसभा सीट और दादरी दोनों ही विधानसभा सीटों पर कांग्रेस पार्टी एक तरफा कब्जा कर रही है। भारतीय जनता पार्टी, आम आदमी पार्टी, बसपा, इनेलो, जजपा इनका खाता ही नहीं खुलेगा चरखी दादरी में। पूरी तरह से सुपड़ा साफ होता हुआ आज की ताज़ा सर्वे में साफ साफ दिखाई दे रहा है। चरखी दादरी की दोनों की दोनों सीटों पर कांग्रेस पार्टी एक तरफा कब्जा कर सकती है। करनाल जिले की टोटल पांच विधानसभा सीटें हैं। फलौदी सट्टा बाजार की ताज़ा सर्वे के अनुसार करनाल जिले की चार सीटें नीलोखेड़ी, इंद्री, करनाल और घरौंडा, यहां पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कब्जा कर सकती है। हालांकि घरौंडा विधानसभा सीट पर कांटे की टक्कर के साथ बीजेपी जीत रही है।
और करनाल जिले की असंध विधानसभा सीट पर कांटे की टक्कर के साथ बसपा जीतती हुई दिखाई पड़ रही है। लेकिन कांग्रेस पार्टी का करनाल जिले की किसी भी सीट पर खाता ही नहीं खुलेगा, पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। इसके अलावा पंचकुला जिले की टोटल दो विधानसभा सीटें हैं। एशिया के मशहूर फलौदी सट्टा बाजार की ताज़ा सर्वे के अनुसार पंचकुला की दोनों विधानसभा सीटें कालका और पंचकुला दोनों सीटों पर कांग्रेस पार्टी एक तरफा कब्जा कर सकती है। भारतीय जनता पार्टी का पंचकुला की किसी भी विधानसभा सीट पर खाता ही नहीं खुलेगा। अन्य का भी यहां पर पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। लेकिन जनता जनार्दन द्वारा मतदान के दौरान किए गए बड़े खेला का कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी को पंचकुला की दोनों विधानसभा सीटों पर फायदा होता हुआ साफ साफ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा सोनीपत जिले की टोटल छह विधानसभा सीटें हैं। फलौदी सट्टा बाजार की ताज़ा सर्वे के अनुसार सोनीपत की गोहाना और सोनीपत सीट पर भारतीय जनता पार्टी कमल खिला सकती है। गोहाना सीट पर हर्ष चिकारा ने कांग्रेस को नुकसान पहुंचाया, सीधा फायदा बीजेपी को मिल रहा है। इसके अलावा खरखोदा और राई इन दो विधानसभा सीटों पर कांग्रेस पार्टी जीत रही है। बड़ौदा विधानसभा सीट पर आजाद प्रत्याशी कपूर नरवाल जीत रहे हैं और गन्नौर विधानसभा सीट पर आजाद प्रत्याशी देवेंद्र कादियान एक तरफा जीत दर्ज करने में कामयाब हो रहे हैं। इसके अलावा फरीदाबाद जिले की टोटल छह विधानसभा सीटें हैं। फलौदी सट्टा बाजार की ताज़ा सर्वे के अनुसार फरीदाबाद जिले की पर्थला विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी से कड़ी टक्कर के साथ कांग्रेस पार्टी जीत रही है। लेकिन बची हुई फरीदाबाद, एनआईटी, बदकल, बल्लभगढ़, फरीदाबाद शहर और तीगांव इन पांचों ही विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। तीगांव विधानसभा सीट पर आजाद प्रत्याशी ललित नागर से भारतीय जनता पार्टी की टक्कर भी सट्टा बाजार सर्वे में दिखाई गई है। इसके अलावा हिसार जिले की टोटल सात विधानसभा सीटें हैं। फलौदी सट्टा बाजार की ताज़ा सर्वे के अनुसार हिसार जिले की दो सीटें उकलाना और नारनौंद कांग्रेस खाते में जा रही है, तो वहीं चार सीटें आदमपुर, नलवा, हांसी और बरवाला यहां पर बीजेपी जीत रही है। और हिसार शहर विधानसभा सीट से बीजेपी समर्थक निर्दलीय प्रत्याशी सावित्री जिंदल एक तरफा कब्जा करती हुई साफ साफ दिखाई दे रही है। बरवाला विधानसभा सीट पर इनेलो से कड़ी टक्कर के साथ बीजेपी कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। बरवाला सीट पर कांटे की टक्कर है, लेकिन हिसार जिले की चार सीटों पर बीजेपी, दो सीटों पर कांग्रेस और एक सीट पर निर्दलीय प्रत्याशी सावित्री जिंदल आज की ताज़ा सर्वे के अनुसार जीतती हुई साफ साफ दिखाई पड़ रही हैं। ऐसे में Haryana विधानसभा चुनाव के लिए हुए मतदान बाद की ताज़ा सर्वे को आसान भाषा में समझें तो बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही अड़तीस अड़तीस विधानसभा सीटों पर कब्जा करने में कामयाब हो सकती हैं। निर्दलीय सात विधानसभा सीटों पर जीत दर्ज कर सकते हैं, लेकिन महत्वपूर्ण बात यहां पर यह है कि ये सातों के सातों निर्दलीय बीजेपी समर्थक हैं, यानी भारतीय जनता पार्टी के द्वारा ही उतारे गए ये उम्मीदवार हैं। इसके अलावा इनेलो पांच विधानसभा सीटों पर कब्जा कर सकती है, एक सीट पर बसपा और एक सीट पर सिरसा से एचएलपी उम्मीदवार या यूं कहें कि बीजेपी समर्थक गोपाल कांडा जीत दर्ज करने में कामयाब हो सकते हैं। बीजेपी और कांग्रेस दोनों को अड़तीस अड़तीस सीटें मिल रही है। ऐसे में कहा जा सकता है कि निर्दलीय और अन्य हैं वो कहीं ना कहीं जो Haryana विधानसभा चुनाव की चाबी अपनी जेब में डाल चुके हैं। बीजेपी अड़तीस खुद की, सात निर्दलीय यानी पैंतालीस और एक गोपाल कांडा छियालीस विधानसभा सीटों पर जो कह सकते हैं कि एनडीए जीत दर्ज करने में कामयाब हो सकता है।